Ayurveda, allopath और प्राकृतिक चिकित्सा पद्धतियों की तरह homeopathy की भी अपनी विशेषताएं होती हैं। हर साल दस अप्रैल को सैमुअल हैनीमैन की याद में विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया जाता है। होम्योपैथी को वैकल्पिक चिकित्सा के रूप में जाना जाता है। इसकी दवाओं का असर भले ही धीरे होता है, लेकिन यह रोगों को जड़ से दूर करता है। सबसे खास बात यह है कि होम्योपैथी दवाइयों के साइड इफेक्ट नहीं के बराबर होते हैं। प्रैक्टो पर प्रकाशित एक रिसर्च रिपोर्ट के मुताबिक हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने, कार्डियोवैस्कुलर बीमारी की रोकथाम करने और मेमोरी पावर बढ़ाने में अन्य दवाओं की अपेक्षा होम्योपैथी की दवाएं ज़्यादा कारगर होती हैं। डायरिया, सर्दी जुकाम, बुखार जैसी बीमारियों में होम्योपैथी की दवा एलोपैथी की तरह ही तेजी से काम करती है। गठिया, अस्थमा, त्वचा संबंधी रोग आदि को ठीक करने में होम्योपैथी पूरा समय लेती है, लेकिन इसे जड़ से खत्म करने का काम भी करती है। शुरुआत से ही होम्योपैथी की आदत लगाने वाले लोग माइग्रेन जैसी परेशानियों से दूर रहते हैं। गठिया जैसी बीमारी को यह बेरासी फीसदी तक कम कर सकती है। वहीं नींद से जुड़ी समस्याओं को यह साठ फीसदी तक कम करती है। होम्योपैथी की दवाएं दिखने में एक जैसी लगती हों, लेकिन आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि दुनिया में चार हज़ार से भी ज़्यादा होम्योपैथी की दवाइयां हैं। होम्योपैथी की सीमाएं। अगर शरीर में किसी विटामिन की कमी हो जाए तो होम्योपैथी में उनके लिए ज़्यादा विकल्प नहीं है। हर व्यक्ति पर होम्योपैथी अलग तरीके से काम करती है और इसका असर भी अलग-अलग व्यक्तियों पर अलग होता है। होम्योपैथी में डाइट कंट्रोल की भी कुछ खास जरूरत नहीं होती, लेकिन लहसुन, अदरक, कच्चा प्याज खाने की मनाही होती है। इस चिकित्सा की प्रणाली को सुदृढ़ करने और आधुनिकीकरण करने के लिए आओ हम आगे आएं और होम्योपैथी के बारे में जन-जन को जागरूक करें और इसके फायदे से लोगों को अवगत कराएं, ताकि हमारा देश, हमारा समाज रोग मुक्त रहे और हर एक के चेहरे पर मुस्कान हो।